Cine Ink podcast.
नमस्कार, आदाब। Kitaab Kaulum के साथ मैं हूँ achalasharma. बातें किताबों की और किताबें लिखने वालों की। आज Kitaab Kaulum में जिस किताब की चर्चा है, उसे पढ़ते हुए मुझे बार बार मुक्तिबोध की अंधेरे में कविता टुकड़ों टुकड़ों में याद आ रही थी। जैसे सब चुप, साहित्यिक चुप और कविजन निर्वाक, चिंतक, शिल्पकार, नर्तक चुप हैं, उनके ख्याल में ये सब गप है, मात्र किंवदंती। इसी कविता में वो कहते हैं, अब अभिव्यक्ति के सारे खतरे उठाने ही होंगे, तोड़ने होंगे ही मठ और गढ़ सब। पिछले दिनों मैंने हिंदी के एक युवा लेखक Chandan Pandey का उपन्यास पढ़ा, Vaidhanikgalp, जो 2020 में rajkamal प्रकाशन दिल्ली ने छापा और 2021 में उसका अंग्रेजी अनुवाद harper Collins इंडिया से प्रकाशित हुआ। Chandan Pandey का ये पहला उपन्यास है। इससे पहले वो अपनी कहानियों से हिंदी कथा जगत की युवा पीढ़ी के सशक्त हस्ताक्षर के रूप में अपनी जगह बना चुके हैं। Vaidhanikgalp उस समय की रचना है जिस समय में हम सांस ले रहे हैं और भावी युवा पीढ़ी का पोषण हो रहा है। लेकिन Chandan Pandey ने किताब के शुरू में ही ये ऐलान कर दिया कि Vaidhanikgalp में जो कुछ भी है काल्पनिक है, जो काल्पनिक है वो तो काल्पनिक है ही, लेकिन जो सच है वो भी काल्पनिक है। तो उनसे मेरा पहला सवाल यही था कि जब किताब लिखकर अभिव्यक्ति का खतरा उठा ही लिया तो ये डिस्क्लेमर क्यों?
यह बड़ा ही मज़ेदार प्रश्न है कि अभिव्यक्ति का खतरा उठा ही लिया तो फिर किताब की शुरुआत में डिस्क्लेमर क्यों? दरअसल वह गल्प लेखन यानी कि उपन्यास और कहानी लेखन की मर्यादा है। वह विधा हम लोगों को काफ़ी छूट देती है सोचने, विचारने, कैरेक्टर के साथ प्रयोग करने का। तो वह डिस्क्लेमर का स्टाइल मुझे अच्छा लगता है। दूसरी बात कि, और यह बड़ी बात है, हो सकता है कि मेरे उपन्यास के संदर्भ में लागू न हो, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगा कि जो खामखा के मुद्दे बनाने वाले लोग हैं, उनको कोई भी बिंदु क्यों पकड़ाया जाए, उन्हें कोई भी मुद्दा क्यों दिया जाए, इसलिए शुरुआत में मैंने यह डिस्क्लेमर रखा।
कल्पना कीजिए, एक कस्बा है जहां के स्थानीय कॉलेज का एक एडहॉक प्राध्यापक गुमशुदा है। उसके नाटक ग्रुप के दूसरे सदस्य भी एक एक कर गायब हो रहे हैं, जिनमें एक लड़की भी है। पुलिस एफआईआर दर्ज करने को तैयार नहीं। उसकी नज़र में ये Love Jihad का मामला है। बात इतनी ही नहीं, एक और युवक भीड़ की हिंसा का शिकार हो चुका है। उसे बचाने वाला पुलिसकर्मी निलंबित है। आप समझते हैं ये किसी डिस्टोपियन समाज की कहानी है।
लेकिन अब इस कहानी के दो तीन किरदारों का नाम बदल दीजिए। लापता होने वाला Rafiq है, जिसकी पत्नी हिंदू है। मॉब लिंचिंग का शिकार होने वाला नियाज है। उसे बचाने वाला सस्पेंडेड पुलिसकर्मी सिख है। तो आप पाएँगे कि ये तो भारत के आज का चेहरा है। और स्थानीय मीडिया, मुक्तिबोध के शब्दों में कहें तो गढ़े जाते संवाद, गढ़ी जाती समीक्षा, गढ़ी जाती टिप्पणी, जनमन उर्शूर, बौद्धिक वर्ग है क्रीतदास, किराए के विचारों का उद्भास। Chandan Pandey का उपन्यास Vaidhanik Galp. उपन्यास के टाइटल के पीछे उनकी क्या सोच रही और क्या था इस उपन्यास की कहानी का सबसे बड़ा प्रेरक?
हकीकत यह है कि जब मॉब लिंचिंग्स की घटनाएँ बढ़ीं या शुरू हुई और जब उसमें एक एलिमेंट, एक तत्व यह देखने में आने लगा कि इसमें से काफ़ी कुछ तो प्रायोजित है, एक मॉडस ऑपरेंडी है, एक स्टाइल है, एक एक शिल्प है जिसके तहत ये काम किया जा रहा है, तो व्यक्तिगत तौर पर मुझे बड़ा धक्का सा लगा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कुछ लोग मिलके एक योजना के तहत किसी की हत्या कर दें। पॉलिटिकल माइलेज के लिए और दूसरे अन्य भविष्य की सुविधाओं को देखते हुए किसी की हत्या कर देना, यह मेरे गले से या मेरे मन के गले से न उतरने वाली बात थी। और फिर उसे लेकर मैंने जानना शुरू किया कि कब कब इतिहास में कब कब ये चीज़ें घटी हैं। तो पाया कि जो अमेरिकन इतिहास है 1850 के बाद का और 1900 तक का, वह ऐसी घटनाओं से भरा पड़ा है। बहुत बड़ी संख्या में मॉब लिंचिंग्स वहाँ हुई हैं, उनमें से ज़्यादातर प्रायोजित थे। तो वो लिटरेचर मुझे सहारे की तरह मिला कि इस फेनोमेना को भी पकड़ने की कोशिश हमें भारतीय संदर्भ में करना चाहिए। टाइटल के पीछे का बात जो है वो मुख्यतः इस आइडिया से मैंने प्रेरित होकर रखा कि नागरिकता एक काल्पनिक चीज़ है। जिस देश को आ, का आप निर्माण करते हैं वह देश, उस देश का कोर्ट आपको एक एक डॉक्यूमेंट देता है जिसके तहत आप उस देश का नागरिक मान लिए जाते हैं जिस देश का निर्माण आपने या आपके पुरखों ने किया है। तो उस डॉक्यूमेंटेशन के उस प्रक्रिया को लेकर मैंने नाम रखा Vaidhanik Galp.
राजनीति, Love Jihad और मॉब लिंचिंग की पृष्ठभूमि में राष्ट्र और नागरिकता के संबंध की परख करने की कोशिश करता Chandan Pandey का उपन्यास Vaidhanik Galp. Vaidhanik Galp का नायक या नरेटर अर्जुन एक लेखक है, जो अपनी पूर्व महिला मित्र के फोन से ये पता लगने के बाद कि उसका पति लापता है, अनिच्छा और दुविधा लिए उसकी मदद करने जाता है। मगर जब पहली बार थाने पहुँचता है तो ये स्वीकार करने में झिझकता है कि वो एक लेखक है। पूछे जाने पर भी नकारात्मक उत्तर देता है।
Chandan Pandey से मेरा प्रश्न था कि क्या आज लेखक खुद को लेखक कहने से डरता है?
लेखक कहलाने से डरता कोई नहीं है मेरी समझ में, क्योंकि आम जनता में जो आपसे खुले दिल से मिल सकने वाली जनता है, जिसका कोई प्रोपेगेंडा नहीं है, जिसका कोई एजेंडा नहीं है, वह तो लेखकों से प्यार करने वाली जनता है। अगर वो पढ़ी लिखी है, समझदार है, वह लेखकों की स्थिति समझती है, तो हो सकता है कि वो आपसे थोड़ा सा सहानुभूति भी रखे, लेकिन अपने अंतस में वे लोग लेखक से प्यार करते हैं। लेकिन थाना और कचहरी और ये नेतागिरी, ये सब पावर की जगहें हैं, पावर सेंटर्स हैं। ये लोग शक्ति के संस्थान हैं भारतीय संदर्भों में। उन जगहों को लेखकों से बड़ी प्रॉब्लम होती है। वे नहीं मिलना चाहते, नहीं बर्दाश्त करना चाहते ऐसे किसी व्यक्ति को जो उनके बारे में लिख सकता है और क्रिटिकल अंदाज में लिख सकता है। तो धीरे धीरे यह घर कर गई सी बात है। और वहाँ पर जब अर्जुन नकारात्मक उत्तर देता है तो उसके पीछे उसकी एक योजना है, न कि वह डर है। वह कहता भी है कि अगर मैं अभी लेखक होना बताऊंगा तो ये लोग अलर्ट हो जाएंगे।
Chandan Pandey, उनके उपन्यास Vaidhanik Galp का एक पात्र है निलंबित पुलिसकर्मी अमनदीप, जो कहता है, जिसे हम लोग या कम अज कम मैं एक मामूली घटना मानकर बैठा था, वो आज की तारीख में उभरती हुई एक समानांतर व्यवस्था है। ये दूसरी दुनिया के लोग हैं। पहले ये सत्ता सारी हत्याएं पुलिस से कराती थी, अब पुलिस इनके लिए दूसरा निमित्त है। Chandan Pandey ने अपने उपन्यास के अंत में लिखा है, उत्तराखंड के उस बहादुर पुलिस अधिकारी गगनदीप सिंह के सम्मान में ये उपन्यास, जिन्होंने एक युवक को भीड़ के हाथों मरने से बचाया था। तो क्या अमनदीप की तरह उपन्यास के दूसरे किरदार भी वास्तविक व्यक्तियों से प्रेरित हैं? Chandan Pandey.
कोई भी कैरेक्टर जो इसमें है, कोई भी चरित्र, वह प्रेरित है यह मैं नहीं कहूँगा, लेकिन उपन्यास लिखने के दरमियान मैं यह दिखाना चाहता था कि जब यह फासिस्ट सत्ता जब हावी हो जाएगी तो पुलिस जैसी ताकतवर चीज़ भी कैसे औनी बौनी हो सकती है, इस चीज़ को मैं दिखाना चाहता था। लेकिन उस बीच में वह घटना घटी। मेरे उपन्यास में जब मैं पहला ड्राफ्ट लिखा था तो वो कैरेक्टर था एक पुलिस वाला जो गलती से हेल्प कर देता है और उसका फिर उसे परिणाम भुगतना होता है। लेकिन दूसरे ड्राफ्ट के वक्त वह घटना घटी जिसमें गगनदीप ने सचमुच में एक जोड़े को बचाया, एक कपल को बचाया। तो उस बहादुरी के लिए मैंने फिर वो पूरा चरित्र ही बदला, उसे अमनदीप का रोल दिया ताकि लोग पहचान सकें। और फिर भी जब लगा कि लोग न पहचानेंगे तो मैंने उन्हें लिखा। वह वह एक सम्मान था वह प्रेरणा से अधिक एक सम्मान था गगनदीप के लिए।
Vaidhanik Galp 2020 में rajkamal से प्रकाशित हुआ। इससे पहले Chandan Pandey के तीन कहानी संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं, भूलना, इश्क फरेब और जंक्शन। आइए कुछ और सवालों से पहले Vaidhanik Galp का एक अंश उन्हीं की जबानी सुने।
Rafiq से मिलना, उस धुनी मनुष्य को देख सकना अब अपना व्यक्तिगत उद्देश्य होता जा रहा था। लगा कि जिस खास समय में Rafiq को मेरी ज़रूरत थी, उसी समय में Rafiq किसी जादू की तरह मेरी ज़िंदगी के अनसुलझे प्रश्नों का जवाब बनकर आता दिख रहा था। पंखे की हवा में वो पन्ने फड़फड़ा रहे थे। पंख की तरह या किसी भी अन्य की तरह नहीं, अपनी तरह, जैसे कागज़ फड़फड़ाते हैं। यह उनके सूखने या सूखते चले जाने का शुरुआती लक्षण हो सकता था। पूरा कमरा अक्षरों से, शब्दों से, वाक्यों से, उनके अर्थों से और सबसे बड़ी बात कि Rafiq के होने और न होने की संभावना से पटा पड़ा था। यह थका देने वाली कवायद करीब आधे पौन घंटे तक चली होगी, इसलिए खत्म करते ही बिस्तर पर मैं खुद भी पसर गया और यह सोचकर डर गया कि थोड़ी देर पहले मैं जिन शब्दों में Rafiq के गायब होने की संभावनाओं को तलाश रहा था, कहीं मैं भी उनमें से एक तो नहीं था। इन शब्दों के बीच पड़े पड़े मैं भी एक शब्द सा खुद को प्रतीत होने लगा था। वह शब्द गुमशुदा, लापता, गायब, खो जाना, बिला जाना, कुछ भी हो सकता था, लेकिन इनमें से कुछ भी नहीं था। मेरा मन इन संज्ञाओं को Rafiq पर आरोपित करने हेतु तैयार नहीं हो पा रहा था। गुमशुदा लोगों के लिए इतने विज्ञापन दिख जाते हैं, लेकिन आज से पहले कभी यह ख्याल नहीं आया कि मनुष्य पर इन संज्ञाओं को निरूपित करना अमानवीय है। मसलन, वस्तुओं के लिए प्रयोग में लाए जाने वाले क्रूर शब्द मनुष्यों पर कितने खराब लग सकते हैं, यह बात समझ में आ रही थी। मनुष्य की गरिमा को साबुत रखने के लिए कहना चाहिए कि Rafiq घर नहीं लौटा है। इस वाक्यांश में उम्मीद का सूरज है जो संभव है उगा न हो, लेकिन है। इस पृथ्वी पर मनुष्य को इतनी आज़ादी होनी चाहिए कि वो चाहे जब घर लौट आए। पत्नी की आंखों में ही हो, पति पत्नी के अरमान में ही हो, लेकिन लौटने के लिए एक घर होना चाहिए।
Vaidhanik Galp का एक अंश सुना रहे थे Chandan Pandey. अपने उपन्यास Vaidhanik Galp में एक और जगह चंदन लिखते हैं कि अगर सभ्यता को प्रगति करनी ही थी तो इस ओर करनी चाहिए थी कि किसी के सामने उसका कोई प्रिय मार न दिया जाए, गायब न कर दिया जाए। अनसुईया के पास जाकर मैं बताता भी तो क्या बताता? ये कि Rafiq का पता लगाने के साथ उसके जीवन पर रच दी गई कहानियों का जाला साफ करना क्या हमसे कभी संभव हो पाएगा?
उसकी डायरी, उसके नोट्स, पटकथाएँ सब सच बतला रही थीं। लेकिन सबकी पहुँच के दायरे में अखबार थे, पुलिस थी, मोर्चा था, नरमेधी महत्वाकांक्षाएँ थीं। Vaidhanik Galp के प्रकाशन के बाद Chandan Pandey ने एक इंटरव्यू में कहा था, मुझे जो खतरा प्रतीत होता है वो चेतना संपन्न वर्ग से अधिक है। क्यों? क्या आशय था उनका?
चेतना संपन्न वर्ग से जो खतरे की बात मैं कर रहा हूँ तो वहाँ वहाँ चेतना से मेरा मतलब है कि जो लोग जानते बूझते ऐसी फासिस्ट ताकतों का समर्थन करते हैं। मसलन कि वर्ष 2014 में जो भी हुआ वो लोकतांत्रिक प्रक्रिया के तहत ही हुआ, किसी को जीतना था किसी को हारना था, उससे मुझे ऐतराज़ नहीं है। लेकिन पॉइंट यह है कि जैसे एक पढ़ा लिखा वर्ग, नौकरी पेशा वर्ग और जो सो कॉल्ड चेतना संपन्न जिसको मैं यहाँ कह रहा हूँ, वह जितना खुश था बिना कोई ऐतिहासिक तथ्य जांचे कि अगर ये प्रधानमंत्री बनते हैं तो किस तरह का विकास करेंगे या इसके पहले इन्होंने गुजरात में कैसा विकास, कैसा कार्य किया है, बिना इन बातों को जाने मीडिया द्वारा और प्रोपोगेंडा के तहत चलाई जा रही खबरों पर भरोसा करके वह चेतना संपन्न वर्ग जैसे इनको जगह दे रहा था, वह वह थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक था। वह कहीं ना कहीं सोची समझी बात थी। आ, उसमें ये नहीं था कि वे लोग मूर्ख बन गए थे, बिल्कुल नहीं। वे जानते थे कि वे क्या कर रहे हैं। वे जानते थे कि उनके लिहाज से होने वाला विकास हो चुका है। वे ऑलरेडी, अगर ट्रेन टू बुसान नामक फिल्म के संदर्भ में कहें तो कि वे ऑलरेडी सेफ बोगी में बैठे हुए थे, इसलिए उन्हें पता था कि वे क्या कर रहे हैं।
Vaidhanik Galp हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं के पाठकों ने पढ़ा है और हिंदी की जितनी भी समीक्षाएँ आई हैं उनमें Chandan Pandey के साहसिक कदम की प्रशंसा है। मगर इसी साहस की वजह से उपन्यास के मुख्य पात्र अर्जुन का सोशल मीडिया अकाउंट फ्रीज कर दिया गया। तो क्या स्वयं Chandan Pandey को भी सोशल मीडिया पर किसी तरह की नेगेटिव प्रतिक्रियाओं का सामना करना पड़ा, बावजूद इसके कि उन्होंने उपन्यास की घटनाओं को नितांत काल्पनिक कहकर सुरक्षा कवच पहन लिया था? Chandan Pandey.
सोशल मीडिया पर नेगेटिव प्रतिक्रिया का सामना हाँ बिल्कुल करना पड़ा। और यह नेगेटिव प्रतिक्रिया जो थी वो दो तीन संदर्भों में थी। एक तो जो दक्षिणपंथी मिजाज के लोग हैं उन्होंने इसको कहा कि ये तो एजेंडे पर लिखा गया नॉवेल है। और दूसरा जो नेगेटिव प्रतिक्रिया, नकारात्मक प्रतिक्रिया मिली वो वे वह उपन्यास के संदर्भ में थी। उपन्यास के भीतर जो कमियां जिनको दिखी उन्होंने उसको लिखा और ऐसी प्रतिक्रियाओं का स्वागत है। हाँ, अगर इस प्रश्न का मतलब ट्रोल से या ऐसी बातों से है तो नहीं, अभी तक वैसा मुझे कुछ ऐसा नहीं मिला जिस जिसने मेरे मनस्थिति को प्रभावित किया हो या मैं कोई डराने धमकाने वाली बात की अगर हो रही है तो ऐसा कुछ नहीं।
Vaidhanik Galp के लेखक Chandan Pandey. Chandan Pandey के लिए रोजगार का जरिया भले ही मैनेजमेंट हो और उसमें भी स्ट्रैटेजी उनकी विशेषज्ञता है, लेकिन लिखने का सिलसिला उससे बहुत पहले से शुरू हो गया था। पढ़ने की रुचि यूनिवर्सिटी के ज़माने से रही। तो क्या पढ़ते हैं Chandan Pandey और किसके लेखन ने उन्हें विशेष रूप से प्रभावित किया?
मैं लगभग सबसे ही प्रभावित हो जाता हूँ, जो भी मुझे अच्छा लगता है। आ, पढ़ने का एक तरीका मैंने ये बनाया कि जब आ, किसी लेखक को पढ़ता हूँ तो आ, कोशिश ये रहती है कि उनका सभी कुछ जितना उपलब्ध है या जितना जिसको कि एक दर्जा मिला हुआ है उपलब्ध अच्छे साहित्य के तौर पे, उसको एक साथ पढ़ लिया जाए। तो सबसे पहले मुझे अगर मैं जो बाबा हैं साहित्य के प्रेमचंद और रेणु, इन लोगों की बात छोड़ दूँ मैं, इन लोगों ने काफ़ी प्रभावित किया। तो जो कंटेम्प्रेरी लेखन था उस समय का, तो मैंने सबसे पहले प्रियंवद को पढ़ा। प्रियंवद ने मुझे बहुत प्रभावित किया और आलम ये बना कि फिर प्रियंवद की सारी कहानियाँ खोज खोज के पढ़ता रहा। उस समय तक उनके शायद एक या दो संग्रह ही छपे थे। तो बीएचयू की लाइब्रेरी में हंस के सारे पुराने अंक हैं, तो उसमें जितनी उनकी कहानियाँ मिलती थीं खोज खोज के पढ़ता था। तो उसी किसी साल में मुझे एक दूसरी कहानी दिखी, तिरिछ। और सच में मैं उदय प्रकाश के नाम से परिचित नहीं था उस तरीके से, जानता था और पीली छतरी वाली लड़की पढ़ा था, उससे उतना प्रभावित नहीं हुआ था। लेकिन तिरिछ पढ़ते हुए I was shocked. उस कहानी का विशेष प्रभाव है इस लिहाज से कि लिखने को लेकर बड़ी इच्छा जगी तिरिछ पढ़ने के बाद। तो फिर उसके बाद मेरा वही तरीका शुरू हुआ कि उदय प्रकाश के, और वे पहले संग्रह रहे होंगे जो मैंने अपने पैसों से खरीद के पढ़ा होगा, और वो सारे संग्रह उनके पढ़ा। वह पहली किताबें थी उदय प्रकाश की जिनको कि बाकायदा अंडरलाइन करते हुए पढ़ा। उसके बाद मैं ज्ञान रंजन की तरफ लौटा और उनका सपना नहीं संग्रह जो है वो मेरे लिए बड़ा प्रिय है। जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि जो इनके पहले के लोग हैं उनको तो पढ़े बिना आप कुछ आगे बढ़ भी नहीं सकते। उनको पढ़ा मैंने और काफ़ी कुछ सीखा है। आज भी मैं प्रेमचंद को पढ़ते हुए जब भी पढ़ता हूँ तो यह यह सीखता हूँ कि कितने शानदार तरीके से आप कहानियों की शुरुआत कर सकते हैं, कैसे उसे घुमा सकते हैं, कैसे उसे आप उसमें आप अपनी बात कह सकते हैं बिना लाउड हुए।
Chandan Pandey, जिनका पहला उपन्यास Vaidhanik Galp 2020 में rajkamal से प्रकाशित हुआ और 2021 में legalfiction नाम से harper Collins इंडिया ने उसका अंग्रेजी अनुवाद छापा।
सहज भाषा और रोचक पठनीय शैली में लिखा गया ये उपन्यास धर्म रक्षा के नाम पर होने वाली भीड़ हिंसा जैसा गंभीर विषय उठाता है और उसके बहाने राष्ट्र और नागरिकता के रिश्ते पर सवाल भी उठाता है। Vaidhanikgalp ऐसे समय आया है जब कथित Love Jihad को रोकने के लिए भारत के कई राज्यों में नए कानून लाने की कोशिशें तेज हैं। तो Vaidhanikgalp का उपन्यासकार जब ऐसी खबरें पढ़ता है, क्या सोचता है?
Love Jihad को रोकने के लिए जो कानून बन रहे हैं, उसके बारे में उपन्यासकार के तौर पर मैं जो सोचता हूँ वह आम समझ की जो जनता है, आम जनता है, उससे अलग मेरा मेरी कोई सोच नहीं है कि ये बहकावे की चीज़ें हैं और इसमें पढ़कर हमें मूल मुद्दों से नहीं भटकना चाहिए। हाँ, ये हो सकता है कि वह जो कानून बन रहे हैं उसके तहत जिन कुछ लोगों की ज़िंदगी ख़राब कर दी जाए, कुछ लोगों का जीवन बर्बाद कर दिया जाए, उनके लिए बहुत दुख है। लेकिन मूल रूप से यही है कि ये लोग डरे हुए लोग हैं और इनका एजेंडा कुछ और है, इसलिए ये लोग हिंदू, मुस्लिम और दूसरे धर्मों की लड़ाई पे लोगों को उलझाना चाह रहे हैं।
Chandan Pandey अपने दो भावी उपन्यासों में भी राष्ट्र और नागरिकता के संबंध पर विचार करेंगे। उनके दूसरे उपन्यास की पांडुलिपि तैयार है, तो Chandan Pandey की अगली किताब का पाठकों को इंतजार रहेगा। अब जरा सोचिए, जो छपी हुई किताबें देख नहीं पाते वो किस तरह पढ़ते हैं। आज तो ऑडियो books का ज़माना है, मगर उससे पहले दृष्टिहीन या नाबीना लोग किताबें कैसे पढ़ते थे। Pervaiz Alam.
नाबीना लोगों के लिए कुछ लिखने और पढ़ने के लिए कोशिशें सोलहवीं सदी में ही शुरू हो गई थीं, लेकिन कोई माकूल तरीका ईजाद न हो पा रहा था। फिर आता है सन सत्रह सौ छियासी, जब फ्रांसीसी मूल के वैलेंटीन हावी ने पेरिस में एक ऐसे छापे का आविष्कार किया जिसके ज़रिए उंगलियों से टटोल कर अल्फाज या शब्दों को पढ़ा जा सकता है। उन्होंने अल्फ़ाबेट्स और अल्फाज को रिवर्स कर दिया, उनका छापा बनाया और कागज़ पर ज़ोर से दबाया, लफ्ज़ उभर कर ऊपर आ गया। और इस तरह उन्होंने पेरिस में दुनिया का पहला स्कूल कायम किया जहां ब्लाइंड लोग पढ़ने आते थे। एक दिन इसी स्कूल में एक नौजवान पढ़ने आता है। सन है 1824, नाम लुई ब्रेल, और ये सिर्फ 15 साल की उम्र में पुराने सिस्टम को सुधार कर ब्लाइंड लोगों के पढ़ने लिखने के लिए एक ऐसा सिस्टम ईजाद करता है जो आज की तारीख में पूरी दुनिया में इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पिछले तकरीबन 200 सालों में इसमें तरह-तरह के सुधार किए गए हैं। दुनिया की जो पहली लंबी किताब ब्रेल में आई वो थी a brief history of Paris, सन था 1837।
अब आते हैं सन 2005 में। जे के रोलिंग की किताब Harry Potter and Half Blood Prince दुनिया की वो पहली किताब है जो रिलीज़ के वक्त ब्रेल में भी छपी थी। ब्लाइंड लोगों के लिए आवाज़ भी एक ज़बरदस्त माध्यम है किताबें पढ़ने का या यूँ कहिए किताबें सुनने का। 1935 में ब्रिटेन में एक संस्था the Royal National Institute of Blind People कायम हुई, जिसका मकसद था विश्व युद्ध यानी कि फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर से लौटे उन फौजियों की मदद करना जो लड़ाई में अपनी बीनाई गंवा बैठे थे, देख नहीं पाते थे। इस इंस्टीट्यूट ने किताबों को आवाज़ों में रिकॉर्ड करने का काम शुरू किया, नाम दिया द टॉकिंग बुक्स सर्विस, और ये सर्विस पहले किताबों के वाइनल रिकॉर्ड्स बनाती थी, फिर कैसेट, फिर सीडी, और अब डिजिटल फॉर्मेट में तकरीबन 4000 ऑडियो बुक्स और वो भी मुफ्त ब्लाइंड लोगों तक पहुंचाती है। अब हज़ारों लाखों किताबें ब्रेल में मौजूद हैं और सबसे मज़े की बात यह है कि जब कोई बड़ी किताब रिलीज़ होती है तो उसके साथ ही ऑडियो बुक भी आ जाती है। आज दुनिया भर में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक तकरीबन दो बिलियन या दो अरब से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो या तो नाबीना हैं या पास और दूर से देखने में उन्हें किसी न किसी तरह की परेशानी होती है। अब इस पर विवाद है कि सबसे ज़्यादा नाबीना लोग किस देश में हैं। कुछ रिपोर्टें कहती हैं भारत पहले नंबर पर आता है और कुछ के मुताबिक दुनिया में भारत दूसरे स्थान पर है, लेकिन बात यह है कि एक बड़ी तादाद में ऐसे लोग भारत में मौजूद हैं जो देख नहीं पाते और ये किताबें उनके लिए बहुत बड़ा सहारा हैं एक दुनिया को देखने और समझने का।
Pervaiz Alam, Chandan Pandey के साथ Kitaab Kaulum का ये एपिसोड आपको कैसा लगा लिखिएगा। हमारा पता है post at cineink dot com. याद दिला दूं कि cineink Kitaab Kaulum में शामिल किताबों और लेखकों के विचारों के लिए cineink जिम्मेदार नहीं है। अगले एपिसोड में एक नई किताब के साथ फिर मुलाकात होगी। Achala Sharma को अनुमति दीजिए। नमस्कार।
आप सुन रहे थे Achala Sharma के साथ cineink podcast series Kitaab Kaulum। ये पॉडकास्ट एप्पल, स्पॉटिफाई और गूगल के अलावा दूसरी ऐप्स पर भी मौजूद है। यूट्यूब पर भी cineink के सभी प्रोग्राम सुने जा सकते हैं। सुनिए और सब्सक्राइब कीजिए। सर्च में सिर्फ आपको cineink टाइप करना है, C I N E I N K। पूरी जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर आइए, cine ink dot com.